खिसक जाना को इंग्लिश में क्या कहते हैं या आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं खिसक जाना का कई तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है एक तो किसी चीज़ का किसी जगे से खिसक जाना को शिफ्ट होना भी कहते हैं slip away भी कहते हैं, या जैसे आप कहते हैं, कि वह वहाँ से खिसक गया ने, कि वहाँ से भाग निकला, या वहाँ से कहीं दूर चला गया, तो उसको go away भी कहा जाता है, इसके इलावा जो जमीन का खिसक ना होता है, यानि कि पहडों में आपने सुना होगा, कई बार जमीन खिसक जाती है, तो उसको इंगलिश में land slide कहा जाता है, land slide, या ground slips भी कह सकते हैं, जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें, कि यहाँ अक्सर जमीन खिसक जाती है, तो आप कह सकते हैं, the ground often slips here, या slides here, या फिर आप कह सकते हैं, वहाँ जमीन खिसक रही थी तो आप कह सकते हैं the ground was slipping there या ground was sliding there या अगर आप ये कहना चाहें कि वहाँ से खिसक जाना चाहता था तो आप कह सकते हैं he wanted to go away from there अब आप ऐसी ही किसी भी word का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतुबक्वास के सीधा उस word का मतलब समझ पाएंगे तो ऐसी ही वीडियोज को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को प्रेस करें